नमस्कार, मैं हूं हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं S P N nine news. इस समय सबसे ज़्यादा एक मुद्दा जो जोरों पर है वो है चालान का। लगातार देखा जा रहा है Nitin Gadkari का एक फैसला पूरी तरफ एक इस तरीके से छाया हुआ है जिससे लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। एक समय पे आर्थिक मंदी को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं तो दूसरी तरफ चालान का मुद्दा इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है कि लोग उससे काफ़ी परेशान हो चुके हैं। कुछ लोग आत्महत्या कर चुके हैं, कुछ लोग अपनी गाड़ी को जला चुके हैं और चालान देखते ही हार्ट अटैक आ गया। उसके बाद लगातार देखा गया कि गुड़गांव में लगातार इतने ज़्यादा चालान कट रहे थे जिसकी वजह से वहां पर पंद्रह दिन के लिए चालान रोक दिए। और ये चालान छोटे मोटे चालान नहीं बल्कि दस हज़ार जो पंद्रह हज़ार की स्कूटी है उस पर तेईस हज़ार का चालान लगाया जा रहा है, उनचास हज़ार तक का चालान कट रहा है और ट्रैक्टर ट्रॉली वालों को डेढ़ लाख तक का चालान देना पड़ रहा है। देखा जा रहा है काफ़ी ज़्यादा बड़े चालान हो चुके हैं जिसकी वजह से जो जनता है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुकी है। सबके सामने सिर्फ एक ही सवाल है, क्या इतनी भारी भरकम चालान होना चाहिए? क्या जनता अगर सवाल कर रही है तो उसके जवाब में कहीं ना कहीं एक तरफ ये देखा जा रहा है कि गडकरी और भाजपा सरकार कहीं ना कहीं घिरती नजर आ रही है। इसी को लेकर अब ये देखा जा रहा है कि भाजपा सरकार बैकफुट पर आ गई है। जहां एक तरफ देखा जाता है गुजरात एक ऐसी जगह जहां पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह गृह मंत्री हैं और इनका गृह राज्य है गुजरात। तो गुजरात एक ऐसी जगह है जहां से लगातार देखा जाता है मोदी और शाह अपनी रैली करके इतने ज़्यादा लोग वहां पे आकर्षित होते हैं और वहां से एक रीत चली आई है, जब जब ये गए हैं तब तब का, काफ़ी बड़ी सभाएं हुई हैं। लगातार मोदी को लोग पसंद करते हैं, वहाँ पे शाह को लोग पसंद करते हैं। लेकिन अब विजय रूपाणी ने एक ऐसा कदम उठाया है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि मोदी सरकार की खिलाफत हुई है। गडकरी की वजह से एक ऐसे समय पर आ गई है भाजपा सरकार जिससे पूरा देश में उनकी खिलाफत हो रही है। कहीं ना कहीं चालान का मुद्दा इतना इम्पोर्टेंट माना जा रहा है कि देखा जा रहा है एक तरफ जहां चालान करना जरूरी है, लोगों को सीख मिलनी चाहिए, गडकरी ने कहा। Nitin Gadkari का ये फैसला चौंकाने वाला इसलिए था क्योंकि Nitin Gadkari ने कहा कि हम इससे जेबें नहीं भर रहे हैं सरकार की, बल्कि इससे लोगों को सीख मिलेगी और वो सारे कागजात लेकर हेलमेट पहनकर और ड्राइविंग बेल्ट पहनकर ड्राइविंग करेंगे और देखा जाएगा तो इससे लोगों की सुरक्षा के लिए अहम है। लेकिन अगर ये इतना अहम है तो सरकार को इस पर इतने बड़ा चालान करने की ज़रूरत क्या है। इसी को लेकर विजय रूपानी ने एक बड़ा फैसला लिया और उन्होंने राज्य के चालान की जो कीमतें हैं वो आधी कर दी हैं। जैसे देखा गया हेलमेट लगाने पर एक हज़ार की जगह दस हज़ार हो गया था, तो विजय रूपानी ने उसे आधा कर दिया है। अब देखा गया कि विजय रूपानी ने काफ़ी बड़े-बड़े फैसले लिए और चुनाव चिंता हो सकता है। एक वजह ये भी आ रही है कि चुनाव चिंता हो सकता है। लगातार देखा गया कि गडकरी की वजह से कहीं ना कहीं ये इफेक्टेड होगा। देखा जाएगा कि हरियाणा में इतने ज़्यादा चालान कट रहे हैं, देखा जाए तो गुरुग्राम में सबसे ज़्यादा चालान कटे हैं और ये एक सबसे बड़ा चिंता का विषय है कि अगर इस तरीके से चालान कटेंगे तो गडकरी कहीं गले की हड्डी बनकर ना रह जाएं, क्योंकि अगर गले की हड्डी बन गए भाजपा के लिए तो कहीं ना कहीं गडकरी भी एक घेरे में आ जाएंगे। इसी को लेकर उन्होंने एक बड़ा ऐलान भी किया था कि अब राज्य के अपने मंत्री, मुख्यमंत्री एक फैसला कर सकते हैं कि वो चालान को लेकर कीमतें अपने हिसाब से तय कर सकते हैं। लेकिन ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या भाजपा इस समय बैकफुट पर आ गई है। इसी बात को देख के लग रहा है कि जो गडकरी ने अपना फैसला वापस लिया है कि राज्य के मुख्यमंत्री अपना फैसला खुद ले सकते हैं, अपने चालान खुद कम कर सकते हैं, या तो देखा जाएगा। ये सबसे बड़ी बात आ रही है, कहीं ना कहीं गडकरी बैकफुट पर गए हैं और भाजपा सरकार के जो मंत्री हैं वो भाजपा सरकार की खिलाफत करते नजर आए हैं। तो ये सबसे बड़ा सवाल है जनता के लिए कि आपको क्या लगता है, ये जो गडकरी का फैसला है कहीं ना कहीं ये बैकफुट पर जाता दिख रहा है, भाजपा को ले जाते हुए दिख रहा है कि भाजपा सरकार बैकफुट पर गई है, तो क्या इसका असर कहीं आने वाले विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा? क्योंकि अगर गडकरी के ये फैसला भाजपा के चुनाव की खिलाफत करता है तो भाजपा कहीं ना कहीं इस बार चुनाव में गहरा जो एक भारी भरकम जो देखा जाएगा कि भारी भरकम वोट से जीतती आई है, लेकिन अब उन्हें हार का सामना करना पड़ सकता है। तो ये देखने वाली बात है कि गडकरी की वजह से कहीं भाजपा सरकार लटक ना जाए। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें SPN9news पर। धन्यवाद।